हेलो सोटेंगेर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज की रेक्टर शुरू करते हैं उससे पहले आप लोग को मेरी तरफ से बहुत-बहुत दिवाली की शुपकामना है जी हाँ करते हैं बहुत सारे टेकनों से अगर पसंद आईगी तो लाइक करते हैं लेकिन कल में आप से सवाल पूछा था कि शाओमी और रियलमी दोनों के प्राइस हाइक के बाद आप कौन से ब्रेंड को फिर से मतलब श्टिल प्रिफर करते हैं तो यहां पे 65% लोगों ने यहां पर लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए तो बेले कबर की बात करते हैं यहां पर शाओमी से शाओमी का जो रेड्मी नोट 6 प्रो है यह ऑफिशली जो वह इंडोनेशिये के अंदर जो वह लाउंच हो चुका है जिहां और प्राइसिंग भी यहां पर जो तो शायद सम बोल सकते हैं अब वहाँ पर जो प्राइस रिवील हुई वह तीन और बतीस की साड़े चौदा हजार की है और 464 की साड़े सोलह हजार की वहीं मिलता आपको स्नापडेगन 666 4000 मिच की बैटरी चार केमरा रियर में 12 प्लस पांच का और आगे 20 प्लस दो मेगा अब देखते इंडिया में कितना जल्दी आते क्या कुछ खास शाओमी लेकर आता है यह तुम्हें अजब आएगा तभी बता दूंगा और यहां पर साथ में शाओमी ने चाइना के अंदर एपल के एरपोर्ट के क्लोन को लांच कर दिया है उसको बोलते हैं शाओमी का एर डॉट्स जी हां डॉट्स चुकान में आप जैसे लेकि गूमते ने एपल का एरपोर्ट जैसे है वैसी यह फीचर वैसी यह टैप करके आप उसको इसको इसको इसमाल कर सकते है उसमें ब्लुटूथ वरजिन 5 और वही गाने बाने सुनके आप मज़े ले सकते हैं सिफ 29 तरफ से खबराडियो और एमेजॉन ने यहां पर इंडिया के अंदर अपनी ओडियो बुक्स सर्विस को जो वह लांच कर दिया है और इसको बोलते है और जिसका एप्लिकेशन आप लोग को एंड्रॉइड और आईवस में अभी मिलना शुरू हो जाएगा और यहां पर क् दूसुरूरुपय से महीना शुरुबात होती है हर महीन आप चाहे तो दूसुरुपय सब्सक्रीशन के लिए दे सकते हैं या पिर शे महीना या एक साल के लिए भी ऑप्ट कर सकते हैं लेकिन यहां पर यह आपको अपने कान में अपने यहर फोन लगाया और अगर आप लेगा ममी को ममी कुछ नहीं बाया लोजी सुन रहा हो तो यहां पर मोटो ले की तरफ से ख़बर आदे और जो मोटो रोला है मोटो रोला यहां पर बताया दार है कि अपने जी सेवन को बहुत जल्दी जो वो लॉंच कर सकता है और रिसेंटली यहां पर FCC सर्टिफिकेश अब इसमें क्या कुछ खास लेके आएगा यह नहीं पता लेकिन एक जगा पर यहां पर मोटोला का वायलेस चार्जर भी जो लीक हुआ है और ऐसा पताया दार है कि जो जी सेवन होगा इसमें आपको वायलेस चार्जिंग का भी जो वो सपोर्ट मिलेगा तो जो ग्लास पै पर उनके थगला बटन अगा उन्होंने मार के एक्टिविक किया और सीधा से यहां पर बात किया क्यूंकि यहां पर इस statement में Facebook और Google के उपर सीधा निशाना मारा है उनके Bink और Social Network LinkedIn को compare करके मतलब यह आप उन्होंने यह बता है कि हम कुछ profit के लिए customers के data को sold नहीं करते हैं search engine में तो ऐसे कुछ कांड होए नहीं है जहांपे Google के search engine को उन्होंने जब ताना मारा है तो दो चीज़ के example दे कि उन्होंने दो बड़ी company को ताना मर दिया है और कहा है कि हमको मिलके काम करना चाहिए human rights के बारे में सोचना चाहिए और data काफी crucial चीज़ होती है ऐसा नहीं कर पर जो under display fingerprint scanner है इसको बोलग यहां पर improved कर रहे है और कुछ और भी bugs वगरा उन्होंने fix कर दिया है जब शायद से आपको मिला होगा डब्बे से जब अपने bone को बाहर निगाला होगा तब आपको 9.0.4 मिला होगा और अभी तुरंत उन्होंने 9.0.5 दाल दिया है मुझे और उन तो बेसे ठीक लगा मुझे देखते है 1.7 क्या मज़े करता है तो यहाँ पर recently जो वो PUBG के अंदर बताया दर है कि आप लोग को DC वाले Suicide Squad के Joker और Harley Quinn के दो characters जो वो देखने को मिलने वाले है PUBG ने यहाँ पर DC के साथ में partnership करते है और उन्होंने officially announce कर दिया है एक trailer भी यहाँ पर जो वो शेर कर दिया है आपको PUBG के अंदर अभी दो नए Suicide Squad वाले character मिलेगे एक Joker और दूसरी Harley Quinn जहाँ पर आप लोग इसको Xbox और PC में फिलाल के लिए जो वो खेल सकते है और अभी यह कब rollout होगा इसके पर उन्हें official date नहीं बताइए और आने वाले समय के दर आप लोग को mobile के अंदर भी यह दोनों character available हो जाएगा अगर आप Suicide Squad के fan है तो आप लोग को यह दो character अभी PUBG के अंदर भी खेलने को मिलने वाले है तो अब यह Samsung की तरफ से खावार आड़ियो और जब मा settings के अंदर जो night theme वाले section के अंदर upcoming Galaxy S10 वाले device की design hint यहाँ पर दी गई है जी हाँ आप यह picture देखेंगे इसमें यहाँ पर night theme वाले section में नीचे की तरफ एक phone दिखाया जा रहा है इसके अंदर आपको ना ओपर कुछ notch दिख रहा है ना बिल्कुल भी bezel दिख रहा है completely आपको full view वाले smartphone यहाँ पर दिखाया जा रहा है तो इससी बताया जा रहा है कि upcoming S10 आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल सकता है लेकिन यहाँ से पता इसलिए चला क्योंकि जब S7 आया था तो उसमें जब Nougat का beta version आया था तो उसके अंदर S8 की design की hint दी गई थी और जब S8 आ कर दिया है और अपने वर्ल्ड का सबसे पहला 7NM वाला GPU उन्होंने वह अनौंस कर दिया है यह वर्ल्ड के सबसे पहले GPU आपको 7NM के ओपर देखने को मिलते हैं 2GP आपको मिलते हैं AMD Radeon Instinct MI60 AMD Radeon Instinct MI50 दोनों यहाँ आप आपको Vega core architecture पर देखने को मिलते हैं और जो 7NM व आपको इसमें जो देखने को मिलते हैं अगर आप उसको 14NM वाले पुराने वाले Vega core से compare करते हैं तो वह 1.25 बिलियन ट्रांजिटर्स पे थे डिफरेंस दिख सकते हैं आपको कितना जयात आपको देखने को मिलता है और इसमें आपको as high as 32GB तक की जो वह memory मिलीगी ग्राफि की आचुके देखते हैं पर कितना जल्दी खास हमिए देखने को मिलता है कौन से कौन से डिवाइस में आते लेप्टॉप में पीसी में कहां पर भी आएगा जरूस आपको बता देंगे क्या आपको पता है कि हर महीने यहां पर लगबक से 2,000,000 जाने कि 20,000,000 से ज्यादा यहां पर डूमेन नेम्स जो रेजिस्टर किये जाते 20,000,000 से जादा डूमेन नेम्स हर महीने रेजिस्टर किये जाते सोच लो पात किने उसे में खतम होती मित करता आपको आज की रेडिन नीज पसन है कि अगर आपको पसन आए तो अब जरूस इस वीडियो को लाइक मिलते हैं आप सक लेडियो में एक नए विडियो को साथ तिल देन अब ग्रेट डे एंड आल्वेस कीप स्माइलिंग